Good evening friends, this is Anil and welcome to SUN 7H। दोस्तों बड़ी खबरें निकल करके आ रही है जो बीएड करके वन टू फाइव में शामिल हुए हैं दोस्तों, उनके लिए सुप्रीम कोर्ट ने आज क्लेरिफाई कर दिया है जो बीएड किए हैं वन टू फाइव में शामिल हैं उनकी सेवाओं को लेकर के। दोस्तों यहाँ देखिए स्पष्ट लिखा हुआ है यहाँ पे, Supreme Court clarifies that judgment render by it in August 23, जो अगस्त 2023 में जो जजमेंट दिया गया था declaring BEd degree holders ineligible for appointment as primary school teachers shall apply prospectively where advertisement specified BEd as qualification services shall not be disturb. साफ साफ कहा गया है दोस्तों, जहां पर एडवर्टाइजमेंट में ये स्पेसिफाई किया गया था कि बीएड को बीएड जो किए हुए हैं वह वन टू फाइव में एलिजिबल हैं दोस्तों, उन्हें डिस्टर्ब नहीं किया जाएगा। इसका स्पष्ट मतलब होता है दोस्तों, जो सिक्स फेज में बिहार में जो बहाली हुई थी दोस्तों, उसको किसी भी तरह का कोई समस्या नहीं है। स्पष्ट सुप्रीम कोर्ट ने आज अपने डिसीजन में कहा है दोस्तों। उन्होंने यह साफ भी किया है, the bench of justices Aniruddha Aniruddha Bose and Sudhanshu Dhulia orally stated that, उन्होंने स्पष्ट कहा है कि today's order shall apply to the entire country, पूरे देश में ये लागू होगा, and not just state of Madhya Pradesh on whose application the order was passed. Madhya Pradesh का मैटर था दोस्तों और उस पर ये जजमेंट दिया गया है और उन्होंने साफ साफ कह दिया है कि 2023 अगस्त 2023 से पहले जो भी नौकरी हो चुकी है दोस्तों, जो बीएड वाले वन टू फाइव में शामिल हो चुके हैं, उन लोगों की नौकरी पे किसी भी तरह का कोई खतरा नहीं है। तो जो भी सिक्स फेज में दोस्तों बिहार में चयनित हुए हैं और वन टू फाइव में हैं बीएड करके, उनकी नौकरी पे किसी भी तरह का कोई खतरा नहीं है। यदि कोई आपको बरगलाता है दोस्तों तो अपने पॉकेट भरने के लिए ही सिर्फ और सिर्फ आपको बरगला रहा है। स्पष्ट सुप्रीम कोर्ट का आदेश आ चुका है दोस्तों, और फिलहाल जैसे ही जजमेंट की कॉपी आएगी आपको विस्तृत उसको बता दिया जाएगा, ठीक है। फिलहाल जो न्यूज़ है वो यही है और बहुत बड़ी न्यूज़ है दोस्तों, Big Breaking Update है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ साफ साफ कहा गया है, कोर्ट ने कहा है कि जहां विज्ञापन में योग्यता के रूप में बीएड निर्दिष्ट किया गया है वहां सेवाओं में बाधा नहीं डाली जाएगी दोस्तों। और जो सिक्स फेज की जो बहाली हुई है दोस्तों, वहाँ पे जो एडवर्टाइजमेंट था, जो विज्ञापन था दोस्तों, वहाँ पे यह निर्देश दिया गया था कि जो B.Ed वाले हैं वो एलिजिबल हैं, तो उनकी सेवा में किसी भी तरह का कोई बाधा नहीं डाला जाएगा। और देख लीजिए यहाँ स्पष्ट ही कहा गया है कि मौखिक रूप से जो अनिरुद्ध बोस और न्यायमूर्ति सुधांशु धूलिया की खंडपीठ खंडपीठ ने मौखिक रूप से कहा कि आज का आदेश पूरे देश पर लागू होगा, न कि केवल मध्य प्रदेश राज्य पे लागू होगा दोस्तों, ठीक है ना। जिसके आवेदन पर आदेश पारित किया गया है, मध्य प्रदेश के आवेदन पर यह आदेश पारित हुआ है, लेकिन ये पूरे देश पे लागू होगा। तो बिहार के जो सिक्स फेज के कैंडिडेट हैं दोस्तों, वो पूरी तरह से अब सुरक्षित हो गए हैं। इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलता है अगले वीडियो में। आप SUN 7H के साथ बने रहें, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दें। धन्यवाद।